हेलो एवरीवन, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है Malviya Academy के ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म पर। जल्दी से बता दीजिए कि आप सब कैसे हैं, पढ़ाई लिखाई अच्छे से चल रही है? और इसी के साथ साथ आप मुझे ये भी बता दीजिए, क्या मैं आप सभी को ऑडिबल और विजिबल हूँ? जल्दी से बता दो बेटा, क्या मैं आप सभी को ऑडिबल और विजिबल हूँ बेटा? Good afternoon ma'am ji, good afternoon Shashiranjan Kumar ji, Khushboo Pal ji good afternoon बेटा जी, Nandini Maurya ji good afternoon, Khushboo Pal ji all clear, बहुत बढ़िया। चलिए thank you Shashiranjan Kumar ji and thank you so much Khushboo Pal ji. Okay, सही बच्चे आ चुके हैं, क्या बात है। जिन बच्चों ने अभी तक सेशन को अपने व्हाट्सएप ग्रुप पे शेयर नहीं किया है वो जल्दी से व्हाट्सएप ग्रुप पे शेयर कर दे, क्योंकि जो आज की क्लास होने वाली है वो बहुत ही धमाकेदार होने वाली है। आज की क्लास में हम लोग top five hundred M C Qs agriculture domain के स्टार्ट करेंगे, जिससे संभावना होगी कि आपके एग्जाम में क्वेश्चंस नाइन्टी फाइव परसेंट तक पूछे जा सकते हैं। तो इसलिए सभी बच्चे सेशन को जल्दी से ज्वाइन कर ले, क्योंकि ये सेशन आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। रोशन सर के मगरमच्छ जी बोल रहे हैं हैप्पी न्यू ईयर बेटा। हाँ, आप सभी को हिंदू नववर्ष की हार्दिक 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 शुभकामनाएं। और मैं माता रानी से ये प्रे करूंगी कि जिस तरह से ये नवरात्रि इतनी शुभ दिन मानी जाती है, वैसे ही आपके लिए ये साल भी बहुत ही ज्यादा शुभ हो और आप सबको आपकी ड्रीम यूनिवर्सिटी मिल जाए। मैम गुड आफ्टरनून, मुझे नहीं बोली, प्लीज बोलिए, नहीं मैं नाराज हो जाऊंगा। नहीं नहीं बिल्कुल नहीं विशाल सिंह जी, आपको भी a very warm good afternoon. जल्दी से आ जाइए सभी लोग। मुझे उम्मीद है कि आज काफी सारे बच्चे हमारे साथ जुड़ेंगे, क्योंकि आज की क्लास आपके टेस्ट की क्लास होने वाली है। Thank you ma'am, thank you, welcome बेटा, welcome. Brijay okay bye, Vicky Kumar Yadav ji good good afternoon ma'am, good afternoon बेटा जी। क्या बात है, लग रहा है बच्चों में आज जोश हंड्रेड परसेंट है। तो आप लोग रेडी हैं, स्टार्ट किया जाए सेशन को? जल्दी से बताइए। यस मैम, स्टार्ट कीजिए। बहुत बढ़िया, चलिए सही बच्चे आ चुके हैं। अब मैं सेशन को स्टार्ट करने जा रही हूँ। सबसे पहले आते हैं हम अपने फर्स्ट क्वेश्चन की तरफ, देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या बोलता है। ये रहा आपका फर्स्ट क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन कह रहा है कि a condition where two batches of male and flower male flower and two batches of female flower are separate temporarily, this condition is known as. बताइए वह स्थिति जहां पर नर फूल के दो बैच और मादा फूल के दो बैच अस्थायी रूप से अलग हो जाते हैं, इस स्थिति को कहा जाता है डाइकोगैमी, प्रोटोएंड्री, हर्कोगैमी, ड्यूडाइकोगैमी या प्रोटोगाइनी। क्या बोला जाता है जल्दी से बताइए।
ये रहा आपका हॉर्टिकल्चर का धमाकेदार क्वेश्चन। चलिए बताइए क्या होगा इसका सही जवाब। D is right ma'am, D will be a right ma'am. जल्दी जल्दी आंसर कीजिए, मैं सभी के आंसर देख रही हूं। D is right ma'am, D is right ma'am. बेटा सभी बच्चों के आंसर्स गलत आ रहे हैं क्योंकि सभी बच्चे एक साथ एक ही आंसर को फॉलो करके आंसर दे रहे हैं। तो यहाँ पे जो आपका सही जवाब होगा, प्रकाश रंजन जी ने बोला है, बहुत अच्छे बच्चे, आप सबसे पहले बच्चे हैं जिन्होंने इतनी देर में सही आंसर दिया है। डिओडाइकोगैमी यहाँ पे आपका राइट आंसर होगा। क्या होगा? डिओडाइकोगैमी आपका सही जवाब होगा। बहुत बढ़िया। शैलेश कुमार जी ने बी आंसर दिया है, प्रोटो एंड्री, जिसमें मेल पहले मैच्योर हो या जिसमें फीमेल पहले मैच्योर हो उसे प्रोटो एंड्री और प्रोटोगाइनी बोलते हैं। ठीक, चलिए अब नेक्स्ट आते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में, which among the following does not belong to a Umbelliferae family. बताइए इनमें से कौन सी एम्बलीफेरा परिवार से संबंधित नहीं है, मतलब वो एम्बलीफेरी फैमिली का मेंबर नहीं है। पहला ऑप्शन है कैरेट, दूसरा है पार्सले, चौथा तीसरा है आपका पर्नशिप, उसके बाद आपका ल्यूटस और सिलरे। मतलब यहाँ पे मोस्टली आपको सारे सैलड फ्रूट के, सैलड वेजिटेबल्स के बारे में बताया गया है। तो बताइए कौन सी नहीं है। शशि रंजन कुमार जी, रीचा जी, खुशबू पाल जी, इन सभी बच्चों को मैं बता दूं कि क्वेश्चन कह रहा है नहीं है बेटा, कैरेट तो आपका एम्बलीफेरी फैमिली से बिलोंग करता है, तो आप कैसे बोल सकते हैं। शशि रंजन कुमार जी, नंदिनी मौर्य जी, रीचा जी, क्वेश्चन को तो ध्यान से पढ़िए बेटा। चंद्रभल पांडे जी बोल रहे हैं डी, ओके। बाकी बच्चे क्या बोल रहे हैं? बाकी बच्चे क्या बोलते हैं? Subrata Samrat ji ma'am salad carrot, okay. Anshika ji celery, okay. Ashwin Borkar ji D, चलिए, जो बच्चे डी ऑप्शन बोल रहे हैं वो सभी बच्चे आंसर सही बोल रहे हैं। सारी चीजें आपकी एम्बलीफेरी फैमिली से बिलोंग करती हैं, बट आपकी जो ल्यूटस है बेटा, जिसको हम सलाद बोलते हैं, ल्यूटस के जो पत्ते आते हैं वो आपके एम्बलीफेरी फैमिली के मेंबर नहीं होते हैं। तो यहाँ पे ल्यूटस आपका सही जवाब होगा, बाकी सभी आपके क्या होंगे, गलत आंसर होंगे। ठीक है बेटा, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। ओके, बहुत बढ़िया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। Tongue grafting is done in which fruit crop? बताइए इनमें से कौन से फ्रूट क्रॉप में टंग ग्राफ्टिंग करते हैं? टंग ग्राफ्टिंग कौन से फ्रूट क्रॉप में करते हैं? टंग ग्राफ्टिंग की बात हो रही है, जल्दी से बताइए कौन से फ्रूट क्रॉप में टंग ग्राफ्टिंग करते हैं? राव साहब जी बोल रहे हैं आप पीवाईक्यू चलाओ बेटा, पीवाईक्यू ही चलेगा। बस आपका एक दिन सेशन होगा जिसमें आप लोग कैलकुलेशन वाले न्यूमेरिकल्स को सॉल्व करेंगे, वो भी अभी कुछ दिनों के बाद। बाकी अब से आपके सेशन में सिर्फ आपके यही चलेंगे, पीवाईक्यू सेशन ही चलेंगे, ठीक है। पीवाईक्यू नहीं, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन के सेशन चलेंगे, ठीक है। क्या बात है, खुशबू पाल जी, प्रकाश रंजन जी, रीचा जी, उसके बाद बहुत से बच्चे हैं बट आंसर नहीं कर रहे हैं। ओके, रीचा जी भी आ, सी बोल रही हैं। चलिए इसी बात पे मुझे जल्दी से बता दीजिए, जिस ऑप्शन को आप सही बोल रहे हैं उसको कॉमनली कौन सा फ्रूट कहते हैं, मतलब उसका उस कौन से फ्रूट का ये बोटेनिकल नेम आपको दिया गया है, जल्दी से बता दीजिए कौन से फ्रूट का बोटेनिकल नेम यहाँ पे दिया गया है, जल्दी से बता दीजिए। प्रकाश रंजन जी, क्या बात है बेटा, बहुत बढ़िया। एप्पल की बात कर रहा है, एप्पल आपका क्या हो जाता है, टंग ग्राफ्टिंग से ग्रो होता है। किससे ग्रो होता है? टंग ग्राफ्टिंग से। एप्पल यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो हम लोग मैलस डोमेस्टिका को टंग ग्राफ्टिंग की मदद से प्रोपोगेट करते हैं। चलिए जल्दी से बता दीजिए टी बडिंग किसमें करते हैं, टी बडिंग किसमें करते हैं, जल्दी से बता दीजिए। उसके बाद आप मुझे बताएंगे स्टूलिंग किसमें करते हैं, स्टूलिंग किसमें करते हैं, और आपका शीड से जर्मिनेशन किस किस क्रॉप में या फ्लावर में होता है, जल्दी से बताइए। टी बडिंग, स्टूलिंग और शीड से किसमें किसमें करते हैं, जल्दी से बताइए। रोज रोज रोज, बहुत बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, रोज हो गया आपका। उसके बाद स्टूलिंग किसमें करते हैं बेटा, स्टूलिंग किसमें करते हैं? अंशिका जी ने बोला शीड से पपाया में करते हैं। अच्छा, और किसमें हम शीड से करते हैं बेटा बता दो। प्रकाश रंजन जी बहुत बढ़िया बेटा जी, स्टूलिंग में गवावा है आपका, गुआवा, बहुत बढ़िया, गुआवा आपका क्या है, स्टूलिंग में आता है। और शीड में आपका क्या आता है, पपाया आता है, मैरी गोल्ड आता है।
सिट्रस फ्रूट में आपका लेमन आता है। ये सब हम किससे ग्रो करते हैं? सीड से ग्रो करते हैं। सीड में पपाया, सिट्रस, बहुत बढ़िया। चलिए एक और टर्म आपको याद रखना है प्रोपोगेशन का, वो है इनार्चिंग। जल्दी से बताइए इनार्चिंग किसमें करते हैं? इनार्चिंग किसमें करते हैं बेटा? कोमल साहू जी इसकी खबर हमें नहीं है बेटा, इसके बारे में हमें पता नहीं है, ठीक है। बताइए इनार्चिंग किसमें करते हैं? गलत आंसर है, गलत आंसर है, गलत आंसर है। जल्दी से बताइए, सही आंसर बताइए। सभी बच्चों के गलत आंसर हैं, मुझे उम्मीद है एक दो बच्चों से कि वो सही आंसर बताएंगे। प्रकाश रंजन जी बोल रहे हैं सपोटा में करते हैं। सपोता में तो बेटा पैच बडिंग करते हैं। लीची में आपका एयर लेयरिंग करते हैं। प्रकाश रंजन जी सपोता। ओहो गलत आंसर आ रहा है सभी का, कोई बच्चा सही नहीं बोल रहा। जल्दी से एक बच्चा सही आंसर बताए, मैं उसका नाम लूंगी। जल्दी से बताओ बेटा। सपोता, अरे भाई अनार में करते हैं, अनार पोमीग्रेनेट में, ठीक, इसमें करते हैं, सिट्रस ट्री में नहीं बेटा, आपका इनार्चिंग पोमेग्रेनेट अनार में होता है, ठीक। खुशबू पाल जी, ओहो अब क्या करना जब चिड़िया चुग गई खेत। जब क्वेश्चन गलत ही हो चुका है तो उसके बाद ओहो करने का क्या मतलब है बेटा जी? हाँ चलिए नेक्स्ट आते हैं। अच्छा एक बात मुझे आप यहाँ बताइए कि आपकी फ्रूट क्रॉप में सबसे ज्यादा गुणसूत्र किस फ्रूट में पाया जाता है? सबसे ज्यादा गुणसूत्र किस फ्रूट में पाया जाता है? क्रोमोसोम्स नंबर सबसे ज्यादा किसमें होते हैं बताइए जल्दी से, जल्दी से बता दो बेटा किसमें होते हैं? गौरी कुमारी जी एप्पल, नहीं बेटा एप्पल में कहाँ सबसे ज्यादा गुणसूत्र होते हैं? मैंगो में, बेर में, अनार में, मैंगो में। देखते हैं वो सबसे अच्छा बच्चा कौन है जिसने बहुत अच्छे से हॉर्टिकल्चर पढ़ रखी है। खुशबू पाल जी मैंगो, बेर, राव साहब ओके। बाकी बच्चे क्या बोलते हैं? अदिति जी क्या बात है बेटा, रीचा जी बहुत बढ़िया, दो बच्चों ने आंसर सही किया है। मलबरी उन्होंने लिखा है, मलबरी आपका सही आंसर है, जिसका बोटेनिकल नेम क्या होता है? मोरस अल्बा होता है। क्या होता है? मोरस अल्बा होता है, जिसमें तीन सौ आठ से तीन सौ नौ गुणसूत्र होते हैं। चाइना से आया हुआ होता है। कहते हैं मोरस अल्बा चीन से आया, तीन सौ आठ से तीन सौ नौ गुणसूत्र लाया। तो तीन सौ आठ से तीन सौ नौ गुणसूत्र किसमें होते हैं आपके? मोरस अल्बा में होते हैं, मलबरी में होते हैं, जिनको हम शहतूत बोलते हैं। ठीक है, बात समझ में आई सभी को?
बेटा शहतूत सुना है ना, शहतूत की बात कर रहे हैं बेटा जी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन पे, golden revolution is related to, जल्दी से बताइए गोल्डन रेवोल्यूशन किससे रिलेटेड है? गोल्डन रेवोल्यूशन किससे रिलेटेड है बेटा जी, जल्दी बताइए। गोल्डन रेवोल्यूशन किससे रिलेटेड है? शशि रंजन कुमार जी, फिर मैं यही बोलूंगी काश मेरे पास एक डिजिटल डंडा होता और मैं आपको खींच के थप्पड़ लगा सकती। Nandini Maurya ji, Khushboo Pal ji, C option. Subrat Samrat ji, Aditi ji, Veer ji, Subrat Samrat, Shashiranjan Kumar, Richa ji, Khushboo Pal ji. चलिए बहुत बढ़िया, सभी को मैं सभी को बता दूं कि जितने बच्चे ऑप्शन नंबर सी बोल रहे हैं वो सभी बच्चे सही जवाब दे रहे हैं, क्योंकि आपका जो गोल्डन रेवोल्यूशन है वो किससे रिलेटेड है? फ्रूट से रिलेटेड है। जल्दी से बताइए गोल्डन फाइबर रेवोल्यूशन किससे रिलेटेड है? गोल्डन फाइबर रेवोल्यूशन किससे रिलेटेड है? गोल्डन फाइबर रेवोल्यूशन किससे रिलेटेड है? आंसर बताइए जल्दी से। बहुत बढ़िया, क्वेश्चन लिखा नहीं कि आंसर आ चुका है, जूट से। बहुत अच्छे। चलिए जल्दी से बताइए सिल्वर रेवोल्यूशन किससे रिलेटेड है? सिल्वर रेवोल्यूशन किससे रिलेटेड है आपका? सिल्वर रेवोल्यूशन, सिल्वर रेवोल्यूशन किससे रिलेटेड है? बहुत बढ़िया, सभी बच्चों ने एक साथ सही आंसर किया है। सिल्वर रेवोल्यूशन आपके अंडे से रिलेटेड है, एग से रिलेटेड है। तो कौन सा रेवोल्यूशन? सिल्वर रेवोल्यूशन, ठीक है। अच्छा, अब इसी सीरीज में आगे बढ़ेंगे, बात करेंगे सिल्वर फाइबर रेवोल्यूशन किससे रिलेटेड है। Silver fibre revolution, silver fibre revolution किससे रिलेटेड है? जल्दी से बता दो बेटा, सिल्वर फाइबर रेवोल्यूशन किससे रिलेटेड है? बहुत बढ़िया, सभी बच्चों ने सही आंसर किया है। कॉटन आपका यहाँ क्या हो जाएगा? सही जवाब हो जाएगा। कॉटन क्या होगा? सही जवाब होगा। बहुत अच्छे, नेक्स्ट आ जाइए। चलिए बताइए आपका जू, जूट से रेवोल्यूशन कौन सा हो गया आपका? Silver fibre, golden fibre revolution. Cotton से आपका गोल्डन फाइबर रेवोल्यूशन, फ्रूट से आपका गोल्डन रेवोल्यूशन, एग से आपका सिल्वर रेवोल्यूशन, पल्सेस से आपका येलो रेवोल्यूशन, और उसके बाद अगर हम बात करें किसकी, एक और रेवोल्यूशन बच रहा है, ग्रे रेवोल्यूशन। ग्रे रेवोल्यूशन किससे संबंधित है? ग्रे रेवोल्यूशन किससे संबंधित है बताइए जल्दी से। ग्रे रेवोल्यूशन किससे संबंधित है जल्दी से बता दो बेटा। ग्रे रेवोल्यूशन किससे संबंधित है?
फर्टिलाइजर से, बहुत बढ़िया, फर्टिलाइजर से संबंधित है, ठीक है। अब उसके बाद अगर हम बात करें व्हाइट रेवोल्यूशन की, तो व्हाइट रेवोल्यूशन किससे संबंधित है आपका? मिल्क से संबंधित है। और ग्रीन रेवोल्यूशन की बात करें तो आपके क्रॉप से संबंधित है, ठीक। तो आप इसको याद रखेंगे, इतना आपके लिए इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट आते हैं, what is the propagation method in banana. Banana में बताइए कौन से प्रोपोगेशन मेथड को यूज किया जाता है? ग्राफ्टिंग को यूज किया जाता है, फिर बडिंग को यूज किया जाता है, शकर्स को यूज किया जाता है, या फिर बीज को यूज किया जाता है, या फिर काटने की विधि को अपनाया जाता है, कटिंग को यूज किया जाता है। जल्दी से बता दीजिए कौन सा ऑप्शन यहाँ पे आपका सही होगा। क्या बात है, बहुत बढ़िया, शॉर्ट शकर्स। कॉर्म्स तो नहीं होंगे बेटा, शॉर्ट शकर्स हो सकते हैं, कॉर्म्स तो नहीं होंगे ना। शकर्स, शकर्स, बहुत अच्छे, सभी बच्चों के ए टू जेड जितने बच्चे जुड़े हैं सभी के आंसर सही आ रहे हैं, बहुत बढ़िया, बहुत अच्छे। जियो शेरो जियो, आपका ऑप्शन नंबर थर्ड क्या हो गया, सही आंसर हो गया। यहाँ पे शॉर्ट शकर आपका क्या होता है, जिससे हम लोग क्या करते हैं, प्रोपोगेशन करते हैं, किसमें, बनाना के क्रॉप में, किसमें, बनाना के क्रॉप में प्रोपोगेशन मेथड अपनाते हैं, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है क्राउन क्लीनिंग रिलेटेड टू। बताइए क्राउन मतलब जो ऊपर का क्राउन होता है ना प्लांट्स में, जो उसको कैनोपी, उसको किसमें उसको क्लीन करना एक आपका एक प्रैक्टिस होता है, ताज की सफाई से संबंधित है। कौन सी फसल में ऐसा होता है? कोकोनट में होता है, मैंगो में होता है, बनाना में होता है, कॉफी में, या फिर पाइनएप्पल में। किसमें किया जाता है जल्दी से बता दीजिए, किसमें किया जाता है जल्दी से बता दीजिए बेटा। सी ऑप्शन कैसे बोल रहे हो विशाल सिंह जी, बहुत बढ़िया बेटा विशाल सिंह जी, ओके। आ, बाकी बच्चे क्या बोल रहे हैं? रीचा जी, ओके। आ, मैं अलग आंसर देने वाले बच्चों के नाम लूंगी। गौरी कुमारी जी बोल रही हैं नहीं मालूम है मैम। नंदिनी मौर्य जी बोल रही हैं ए ऑप्शन। सुब्रत सम्राट जी बोल रहे हैं कॉफी में। आ, रीचा जी बोल रही हैं कोकोनट में। अदिति जी, विशाल सिंह जी, रीचा जी, अदिति जी, चंद्रभल पांडे जी, मंगेश फोनिक्स स्टूडियो जी, शशिरंजन कुमार जी, पीयूष दुबे ji, good good afternoon ma'am, good afternoon बेटा जी। उसके बाद कोकोनट, बहुत बढ़िया, सही बच्चे सही आंसर कर रहे हैं, नहीं है क्योंकि यहाँ पे बहुत से बच्चे डिफरेंट आंसर भी कर रहे हैं, क्योंकि जब मैं बोलने लगी ना ए ए ए तब बच्चे ए ए का ट्रेंड ला दिए, तो ऐसा नहीं है। जो बच्चे ए ऑप्शन आ, बोल रहे हैं वो सभी बच्चे सही बोल रहे हैं। यहाँ पे अगर हम क्राउन रूट प्रैक्टिस की बात करें या क्राउन क्राउन क्लीनिंग की बात करें तो किसमें होता है? आपके कोकोनट में होता है। नारियल की एक प्रैक्टिस है, किसमें की जाती है? नारियल में की जाती है। जल्दी से बता दीजिए डिनेवलिंग किसमें की जाती है? डिनेवलिंग किसमें की जाती है बताइए।
जल्दी से बताइए डिनेवलिंग किसमें की जाती है, जल्दी से बता दो क्योंकि सब पढ़ा हुआ है भाई। वॉइस प्रॉब्लम है मैम, वॉइस प्रॉब्लम बेटा बस एक मिनट में ठीक करते हैं। डिनेवलिंग किसमें की जाती है बेटा, डिनेवलिंग? प्रकाश रंजन जी बहुत बढ़िया। बाकी बच्चे क्या बोल रहे हैं? डिनेवलिंग, डिनेवलिंग बनाना, बहुत बढ़िया। बनाना में क्या किया जाता है? डिनेवलिंग किया जाता है, ठीक, बनाना में। अच्छा, प्रोपिंग किसमें किया जाता है? प्रोपिंग किसमें किया जाता है जल्दी बता दीजिए, प्रोपिंग किसमें किया जाता है? प्रोपिंग किसमें किया जाता है? ओहो, ग्राउंड नट में प्रोपिंग की बात कर रहे हैं बेटा, बनाना में किया जाता है। यहाँ पे सपोर्ट देना, प्रोपिंग आपका बनाना में ही होता है, मेटॉकिंग आपका बनाना में ही होता है, बनाना में आपका बनाना के अंदर ही होता है। तो ये सारी चीजें आपके बनाना के अंदर होती है। डिट्रैशिंग की अगर हम बात करते तो शुगर केन होता। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। बनाना, सहारा देना, एग्जैक्टली, बहुत बढ़िया बेटा। नेक्स्ट आते हैं, Alphonso is the popular variety of, जल्दी से बताइए अल्फांसो किसकी पॉपुलर वैरायटी है? मैम बी एस सी ए जी में इतना कंपटीशन क्यों है? बेटा हर सब्जेक्ट में कंपटीशन है, ये एक उभरता हुआ सब्जेक्ट आ रहा है क्योंकि कृषि की तरफ अब लोग ध्यान देने लगे हैं, इसलिए कृषि आपका एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट के रूप में आने वाले समय में आपको दिखेगा, ठीक है। चलिए मैंगो में, मैंगो की, अच्छा मैंगो की ऑप्शन नंबर सी, बहुत बढ़िया। अगर आप मैंगो बोल रहे हैं तो जल्दी से बता दीजिए मुझे इसी के साथ स्पेसिंग कितनी होती है इसकी, स्पेसिंग कितनी होती है, क्रॉस, क्रॉस किसका किसका है, ये दोनों टर्म्स आपको बताने हैं। स्पेसिंग कितनी होगी, क्रॉस कितना होगा, जल्दी से बताइए स्पेसिंग कितनी होगी और ये क्रॉस किस, किसका होगा। पच्चीस गुणे पच्चीस किसने लिखा है जी? अदिति जी, तो बहुत ज्यादा आपने बोल दिया बेटा, पच्चीस गुणे पच्चीस तो नहीं होगा। रत्ना एंड नीलम का गलत है बेटा, अंशिका जी आंसर गलत है। राव साहब जी मैम आप बी एच यू से स्टडी कर रही हो? नहीं बेटा कर चुकी हूं।
दशहरी और नीलम का स्पेसिंग वन पॉइंट टू five गलत है। चलिए सभी बच्चे सही आंसर नहीं कर रहे हैं। टू पॉइंट फाइव से टू पॉइंट फाइव इसकी क्या होती है, स्पेसिंग होती है। और ये क्रॉस किसका है आपके डी एन ए का, दशहरी और नीलम का। दशहरी और नीलम का क्रॉस क्या है आपका, अल्फांसो है। हाई डेंसिटी प्लांटिंग के लिए अच्छा होता है, हाई डेंसिटी प्लांटिंग के लिए अच्छा होता है। कौन सा मेथड इसके लिए अपनाया जाता है, ट्रायंगुलर मेथड अपनाया जाता है, ट्रायंगुलर मेथड अपनाया जाता है। तो ये सारे पॉइंट्स आपको यहाँ पे याद रखने हैं, ठीक है, ये सारे पॉइंट्स आपको यहाँ याद रखने हैं। चलिए इसी क्वेश्चन से रिलेटेड आप मुझे बताएंगे कि सबसे ज्यादा विटामिन ए कंटेंट किस वैरायटी में पाया जाता है, सबसे ज्यादा विटामिन ए कंटेंट किस वैरायटी में पाया जाता है, सबसे ज्यादा विटामिन ए किस वैरायटी में पाया जाता है मैंगो की, जल्दी से बता दो। उम्मीद है कि सभी बच्चे सही बताएंगे क्योंकि सभी बच्चों को पता है। ओहो, विशाल सिंह जी अम्रपाली, राव साहब जी मैंगो, मैंगो में तो पाया जाता है, मैंगो की किस वैरायटी में पाया जाता है आपसे मैंने ये पूछा है, मैंगो की किस वैरायटी में पाया। ओहो क्वेश्चन सुनो बेटा, मैंगो की कौन सी वैरायटी में सबसे ज्यादा विटामिन ए कंटेंट पाया जाता है? सब बताया गया क्वेश्चन है, उसके बावजूद ये हाल है। जल्दी से बता दो। चलिए बताइए जल्दी से। तो बेटा आपका विटामिन ए कंटेंट ज्यादा पाया जाने वाली वैरायटी कौन सी है? मलिका है। कौन सी है? मलिका है। चलिए फर्स्ट म्यूटेंट वैरायटी बताइए, म्यूटेंट वैरायटी मैंगो की, मैंगो की फर्स्ट म्यूटेंट वैरायटी कौन सी है जल्दी से बता दो। फर्स्ट म्यूटेंट वैरायटी मैंगो की कौन सी है? इतनी लेट आंसर करने का तो कोई मतलब ही नहीं बनता है ना जी, आप इतनी देर से आंसर करेंगे तो मजा कहाँ आएगा।
चलिए बहुत बढ़िया, रीचा सिंह जी ने, सॉरी रीचा जी ने, नवीन शर्मा जी ने अम्रपाली बोल रखा है, गलत है। उसके बाद रोजिका, रीचा जी ही आंसर बोल रही हैं, बहुत सही बेटा, रोजिका क्या है आपका सही जवाब है। चलिए विटामिन सी सबसे ज्यादा किस में पाया जाता है? विटामिन सी सबसे ज्यादा किस में पाया जाता है, जल्दी से बता दीजिए। विटामिन सी सबसे ज्यादा किस में पाया जाता है बेटा? विटामिन सी सबसे ज्यादा किस में पाया जाता है? अरे बेटा मैं मैंगो की बात कर रही हूँ, मैंगो की कौन सी ब्रीड में, सॉरी वैरायटी में पाया जाता है? मैंगो की कौन सी वैरायटी में पाया जाता है आपको ये बताना है, जल्दी से बताइए। बॉम्बे ग्रीन, नंदिनी मौर्य जी बहुत बढ़िया बेटा, बॉम्बे ग्रीन। एक बच्चे ने आंसर किया है, बाकी सभी बच्चों ने तो मजाक बना लिया कि बरबडोस चेरी में। क्वेश्चन नहीं सुनना आपको कुछ भी, मतलब कोई सेंस का आंसर नहीं है। बॉम्बे ग्रीन, बॉम्बे ग्रीन में सबसे ज्यादा क्या पाया जाता है? विटामिन सी पाया जाता है। चलिए फर्स्ट सीडलेस वैरायटी बताइए, first seedless variety, seedless variety mango की कौन सी है, जल्दी से बताओ। फर्स्ट सीडलेस वैरायटी मैंगो की, क्या बात है, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। फर्स्ट सीडलेस वैरायटी कौन सी है? सिंधु, बहुत अच्छे, सिंधु है आपकी, ठीक। चलिए क्रोमोसोम्स नंबर मैंगो में, क्रोमोसोम्स नंबर मैंगो में कितने होते हैं? क्रोमोसोम्स नंबर मैंगो में कितने होते हैं, जल्दी से बता दो। कितने गुणसूत्र पाए जाते हैं आम में? आदिति जी चालीस से बयालीस, चालीस, चालीस, बयालीस, बयालीस, चालीस, चालीस, बहुत बढ़िया। किसी आपकी एक वैरायटी है जिसमें चालीस पाए जाते हैं और आपकी एक वैरायटी जिसमें बयालीस पाए जाते हैं, तो आप चालीस से बयालीस दोनों आंसर पे टिक कर सकते हैं अगर ऑप्शन में दिया गया है, ठीक है। नेक्स्ट आइए, नेक्स्ट बताइए, जल्दी से बता दीजिए कि अगर हम नॉर्थ नॉर्थन इंडिया में किस चीज से प्रोपोगेशन करते हैं? नॉर्थ इंडिया में प्रोपोगेशन मेथड कौन सा है आपका? नॉर्थन इंडिया में प्रोपोगेशन मेथड कौन सा अपनाया जाता है?
गेशन मेथड कौन सा अपनाया जाता है, जल्दी से बता दीजिए। नॉर्थन इंडिया में प्रोपगेशन मेथड, बहुत ही बढ़िया। नवीन शर्मा जी ने आंसर किया है, सुधांशु विश्वकर्मा जी ने आंसर किया है, राव साहब ने किया है, नवीन शर्मा ने किया है, खुशबू पाल ने किया है। वीनियर ग्राफ्टिंग, बहुत ही अच्छी अच्छी बात है बेटा कि आपको पता है। चलिए अब जल्दी से आइए, कोनकाना और कोनकाना, एक मिनट, कोनकाना महाराष्ट्र में कौन से मेथड को अपनाया जाता है? कोनकाना महाराष्ट्र में कौन से मेथड को अपनाया जाता है, जल्दी से बता दो। कोनकाना महाराष्ट्र में कौन से मेथड को अपनाया जाता है, जल्दी से बताइए बेटा। महाराष्ट्र के कोनकाना रीजन में कौन से मेथड को अपनाया जाता है? बहुत बढ़िया खुशबू पाल जी, एपिकोटाइल, एपिकोटाइल ग्राफ्टिंग को अपनाया जाता है, एपिकोटाइल ग्राफ्टिंग को अपनाया जाता है। अच्छा, आपका मैंगो का नेटिव कहाँ है? नेटिव कहाँ है आपका मैंगो का? कहाँ से आया है आम आपका? ओरिजिन कहाँ पे है, जल्दी से बता दो, ओरिजिन कहाँ पे है मैंगो का? अदिति जी ने बोला है इंडो वर्मा। ओके बेटा, इंडो वर्मा, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, इंडो वर्मा, इंडो वर्मा से आया है भाई मैंगो, ठीक है। अच्छा, रत्ना किसका किसका क्रॉस है? रत्ना, रत्ना वैरायटी किसका किसका क्रॉस है, जल्दी से बता दीजिए। रत्ना वैरायटी किसका किसका क्रॉस है? एक स्लाइड और मैंगो खत्म, मतलब पेपर में इसी स्लाइड से मैंगो पूछना है, इसके बाहर मैंगो से क्वेश्चन वो आपसे नहीं पूछ सकता, ठीक है, जल्दी बताइए। नीलम और दशहरी, नीलम और अल्फांसो, आर एन ए, मैंने सभी को बोला था कि रत्ना का क्या होता है, आर एन ए। नीलम और अल्फांसो का क्रॉस क्या है बेटा आपके, आपका रत्ना है, तो ये क्या हो गई आपकी, रत्ना का क्रॉस हो गया, नीलम और अल्फांसो। बहुत ही बढ़िया सुधांशु विश्वकर्मा जी। चलिए सभी बच्चों ने सही आंसर किया है, विशाल सिंह जी, शशिरंजन कुमार जी, चंद्रभल पांडे जी, राहुल गुप्ता जी, सभी बच्चों ने ऑलमोस्ट सही आंसर किया है, बहुत बढ़िया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं तो आते हैं, बताइए common disease of banana in India, banana में केले का सामान्य रोग कौन सा है? सिंगटोका डिजीज है, फ्यूजेरियम विल्ट है आपका, या फिर बंची टॉप है, पनामा विल्ट है, कौन सा है बताइए जल्दी से। कौन सा डिजीज बनाना में सबसे ज्यादा लगता है पूरे इंडिया में? मैं फिर बोल रही हूं, सीरियस डिजीज, कॉमन डिजीज, तीन चार पॉइंट्स आपको अलग अलग तरीके से बताए गए हैं, उन पे ध्यान देके आंसर करिएगा।
देखते हैं इतने बच्चों में बुद्धिमान बच्चा मेरा कौन सा है। गौरव मौर्य जी सिंगटोका बोल रहे हैं। मोहित सैनी जी बड़े दिन बाद आज आप आए हैं बेटा, डी बोल रहे हैं पनामा विल्ट, डी होगा hundred percent Panama wilt. Sudhanshu Vishwakarma ji C बोल रहे हैं। अच्छा चलिए, राहुल गुप्ता जी डी बोल रहे हैं। सुब्रत सम्राट जी सी बोल रहे हैं। नंदिनी मौर्य जी का आंसर सही आया है अपनी देर में, उन्होंने बोला है बी। बहुत बढ़िया नंदिनी मौर्य जी, आपका आंसर सही है बेटा। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे क्या होगा, सही होगा। फ्यूजेरियम विल्ट क्या होता है, कॉमन होता है। फ्यूजेरियम विल्ट क्या होगा, कॉमन डिजीज होती है, कॉमन डिजीज। और आपके अगर हम बहुत सीरियस डिजीज की बात करें उसके बाद हम किसी और डिजीज की बात करेंगे। कॉमन डिजीज अगर हर जगह लग जाने वाली बीमारी की बात करें तो ऑप्शन नंबर बी आपका क्या होगा, सही जवाब होगा, जिसमें बाकी सभी बच्चों ने एक नंबर गलत आंसर दिया है। ठीक है, सभी बच्चों के आंसर गलत हैं। चलिए नेक्स्ट आते हैं। Which among the following is most suited for the jelly making? बताइए निम्नलिखित में से कौन सा फल जेली के लिए सबसे बढ़िया फल माना जाता है? जल्दी से बताइए कौन सा फ्रूट है वो। ऑप्शन नंबर ए, बहुत बढ़िया, मैं गुआवा, क्योंकि इसमें पेक्टिन कंटेंट अच्छा खासा मौजूद होता है, इसलिए गुआवा आपका क्या हो जाएगा, सही जवाब हो जाएगा। ठीक है, चलिए बहुत अच्छे, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आइए। Which of the following fruit contains maximum vitamin A? किसमें सबसे ज्यादा विटामिन ए पाया जाता है, बताइए। बहुत अच्छे नंदिनी मौर्य जी मैंगो में, कुंदन कुमार जी आ, के आ, ए, खुशबू पाल जी मैंगो, सुधांशु विश्वकर्मा जी मैंगो में फोर्टी फोर हंड्रेड आयु, बेटा फोर्टी एट हंड्रेड आयु होगा। सुजीत कुमार जी मैम जी चरण स्पर्श, आपने तो पढ़ाई छोड़ दी थी बेटा, खुश रहिए खुश रहिए। चलिए A will be a correct, बहुत सही। मैंगो में आपका पाया जाता है कितना, फोर्टी एट हंड्रेड आयु पाया जाता है। ठीक है, और पपाया में कितना पाया जाता है, यहीं पे लिख लीजिएगा, पपाया में आपके ट्वेंटी ट्वेंटी आयु पाया जाता है। तो दोनों बातें आपको यहाँ पे याद रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं इसी के साथ साथ, which of the following fruit is known as king of fruits? इनमें से कौन से फ्रूट को हम किंग ऑफ फ्रूट्स बोलते हैं? एप्पल को, गुआवा को, सिट्रस को या फिर मैंगो को, किसको बोलते हैं जल्दी से बता दीजिएगा।
ऑप्शन नंबर डी, क्या बात है, सभी के आंसर सही हैं। आपका मैंगो को हम लोग क्या बोलते हैं? किंग ऑफ फ्रूट्स बोलते हैं। चलिए बताइए, rose is a commercially propagated by, rose को हम कॉमर्शियली कैसे प्रोपोगेट करते हैं? प्रणाम होगा मैम, एक बार देख लो, क्यों कंफ्यूज कर रहे हो? फ्यूजेरियम का कारण पनामा होता है। फ्यूजेरियम कहाँ पनामा होता है? आप एक बार चेक करके आइए विथ एविडेंस, तब मुझसे बात कीजिएगा। मैं आपको बता रही हूँ बेटा कि आपका पनामा फ्यूजेरियम ही होगा। चलिए जल्दी से बताइए इसमें किसके कारण होता है? बिल्कुल देख लीजिए सुजीत कुमार जी। ओके चलिए, बहुत बढ़िया, टी बडिंग आपका यहाँ पे क्या हो जाएगा? सही जवाब हो जाएगा। एयर लेयरिंग से किसमें करते हैं? चलिए जल्दी से बताइए एयर लेयरिंग किसमें करते हैं? एयर लेयरिंग किसमें करते हैं, जल्दी से बता दो। अभि शुक्ला जी वेल आ, स्वागत है बेटा आपका अभि शुक्ला जी हमारे इस नए प्लेटफॉर्म, आपके इस नए प्लेटफॉर्म पे जहां पर आप पहली बार आए हुए हैं। I am new student ma'am, Abhi Shukla ji, बहुत बहुत स्वागत है बेटा आपका। मैम समझ में नहीं आ रहा बी एस सी एग्रीकल्चर में एडमिशन कैसे लूं, बी एच यू में में प्लीज़ कुछ बताइए। बेटा कहीं पे आप अच्छे से, अब क्योंकि आपके पास टाइम नहीं रह गया है कि आप सेल्फ स्टडी की स्ट्रैटेजी बनाइए, तो आप किसी भी इंस्टीट्यूट या कोचिंग सेंटर से आप क्या कर सकते हैं, आप क्रैश कोर्स को परचेज कर सकते हैं और उस क्रैश कोर्स को पढ़ सकते हैं, जिससे आपके शायद नाइन्टी या सेवेंटी परसेंट चांसेस हो कि आप सिलेक्शन पा ले जाएँ। अगर आप एग्रीकल्चर बैकग्राउंड से नहीं हैं। हमारे यहाँ पे भी क्रैश कोर्स चल रहे हैं, अगर आपको ज्वाइन करना है तो आप ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट आते हैं। Thank you ma'am. लीची में ओके बेटा, sorry sorry Roshan Kumar ji. Hello ma'am, मेरा चीटिंग नहीं देख मेरा चीटिंग नहीं देख रहे हो क्यों? बेटा मैं सबके देख रही हूँ, बस चैट बहुत तेजी से ऊपर जा रहा है तो नजरें नहीं जा रही हैं, ठीक है। चलिए लीची में क्या करते हैं हम बेटा, आपके ये एयर लेयरिंग करते हैं। इनार्चिंग मैंने आपको बता दिया, अनार में करते हैं। क्लफ्ट ग्राफ्टिंग अभी आपको नहीं पढ़ना है। नेक्स्ट आ जाइए, which one of the planting system is followed in hilly areas. बताइए इनमें से कौन सा प्लांटिंग सिस्टम हिली एरियाज में फॉलो किया जाता है?
चलिए जल्दी से बताइए, diagonal system, triangular system, hexagonal system या फिर कॉन्ट्यूर सिस्टम, कौन सा सिस्टम अपनाया जाएगा जल्दी से बता दीजिए। क्या बात है, पढ़ पढ़ के आए हो क्या? या ऐसे ही बढ़ता है एग्रीकल्चर कंपटीशन, ये इसी आंसरों से बढ़ता है एग्रीकल्चर कंपटीशन। जब आप सब हंड्रेड परसेंट सही आंसर करने लगते हैं ना, तब वो बच्चे जो नहीं पढ़ रहे हैं उनको फील होता है एग्रीकल्चर में तो कंपटीशन बहुत बढ़ गया है। ठीक, तो बस ऐसे ही आप एग्रीकल्चर में कंपटीशन बढ़ाते रहिए, जोर शोर से पढ़ते रहिए। थोड़ा सा पढ़ लू पढ़ लिए थे, बहुत बढ़िया बेटा। सुजीत कुमार जी बोल रहे हैं बाय बाय, हम पढ़ाई छोड़ दिए हैं। आप वो बच्चे हैं जो सारे बच्चों को भटकाते हैं, कंपटीशन कम करने की कोशिश करते हैं। इनकी बातों में बिल्कुल मत जाइएगा, ये बहुत पढ़ते हैं। ठीक है, मोहित सैनी जी आपके ही स्टूडेंट हैं मैम, बिल्कुल बेटा। चलिए नेक्स्ट आते हैं, growing of vegetable in residential houses to meet the household requirement it's known as. बताइए परिवार की आवश्यकता की पूर्ति हेतु घरों में सब्जियों को उगाना क्या कहलाता है? Truck garden, kitchen garden, market garden या फिर आपका फ्लोटिंग गार्डन, क्या बोलते हैं जल्दी से बता दीजिएगा। सिंपल सा क्वेश्चन है, बहुत बढ़िया। चलिए ऑप्शन नंबर बी आपका क्या हो जाएगा, सही आंसर होगा। किचन गार्डन आपका क्या होगा, सही आंसर होगा। सभी बच्चों के सही आंसर आ रहे हैं, बहुत बढ़िया। नेक्स्ट आ जाइए, which bio control agent is used against pink bollworm of cotton insects. बहुत अच्छा क्वेश्चन है, जल्दी से बताइएगा कौन सा हम पिंक बॉलवॉर्म के अगेंस्ट यूज करते हैं कॉटन में। बीटी को बीटी बैक्टीरिया, फिर बीटी बीटी बैक्टीरिया या फिर ट्राइकोडर्मा ओलोमेरो एलो सॉरी ओलोमेरोमोरस या फिर अल्टरनेरिया, किसको यूज करते हैं जल्दी से बता दीजिएगा। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, आपके एग्जाम में पूछा भी गया हुआ है। ऑप्शन नंबर ओके, बहुत अच्छे। बीटी बैक्टीरिया क्या होता है आपका, एक इंसेक्ट्स को कंट्रोल करने के लिए यूज होने वाला क्या है, बायो कंट्रोल एजेंट है। ठीक है, चलिए ए को लॉक कर दिया गया बेटा जी। नेक्स्ट आ जाइए, which one of the following insects mostly attack on sugar cane crop is are. बताइए गन्ने की फसल में आक्रमण करने वाले कीट हैं कौन कौन से हैं? गुरदासपुर बोरर है, शूट बोरर है, टॉप बोरर है या फिर आपका ऑल ऑफ these answer सही है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, जल्दी से आंसर कीजिए कौन सा ऑप्शन यहाँ पे आपका सही होगा।
D option, D option, D option, all of these, all of these, all of these. क्या बात है, सभी आंसर इसमें आपके सही हैं। अगर हम बोले शुगर केन क्रॉप की बात करें तो ये सारे आपके शुगर केन में अटैक करने वाले क्या हैं, बोरर्स हैं। तो आपके शूट बोरर, गुरदासपुर बोरर और टॉप बोरर, ये सभी क्या होते हैं आपके शुगर केन में अटैक करते हैं, ठीक है। बिल्कुल बेटा, जिस पोर्शन में स्टेटमेंट की रिक्वायरमेंट है वहां पे स्टेटमेंट टाइप्स हैं, आप बिल्कुल बेफिक्र रहिए, आपकी जिम्मेदारी हमने ले रखी है कि आपको कंप्लीट तरीके से पढ़ाया जाएगा, बिल्कुल टेंशन ना लीजिए, ठीक है। चलिए नेक्स्ट आ जाइए, which is are the true about viral disease and their insect vector. बताइए निम्न में पा, निम्न में पादप रोग वायरस तथा जिनके वाहक कीट के प्रति सत्य मिलान मिल, उनको सत्य मतलब उनको मिलान कीजिए। चलिए बताइए कौन कौन सा सही है। अच्छा, ओकरा के साथ इसका वेक्टर नहीं लिखा गया है तो ओकरा के साथ लिख लीजिएगा व्हाइट फ्लाई, व्हाइट फ्लाई, ठीक है। सफेद मक्खी की बात कर रहा है। Leaf curl virus of tomato में व्हाइट फ्लाई होती है और बनाना बंची टॉप वायरस में एफिड होता है। तो चलिए जल्दी से बताइए, बहुत बढ़िया, ऑप्शन नंबर डी आपका यहाँ पे क्या होगा, सत्य हो जाएगा। ये ये सभी क्या है, सही मिलाए गए हैं, तो ऑप्शन नंबर फोर आपका क्या होगा यहाँ पे, सही जवाब होगा। नेक्स्ट आ जाइए, बताइए most destructive insect of legume crops, दलहनी फसलों का सबसे प्रमुख नुकसानदायक कीट है pod borer, pod borer, top borer, fruit fly या टर्माइट, कौन सा है जल्दी से बता दीजिए, जल्दी से बता दो बेटा।
अच्छा, कितने बच्चे, अदिति जी बोल रही हैं option number A, Prakash Ranjan ji option number A, Gaurav Maurya ji option number A, अन्य Anjali Raj ji option number A, उसके बाद सुजीत कुमार जी pod borer, Mohit Saini ji A बोल रहे हैं, ओके बहुत बढ़िया बेटा, खुशबू पाल जी ए बोल रही हैं, अंजलि राज जी ए बोल रही हैं, मोहित सैनी जी ए बोल रहे हैं, चंद्रभल पांडे जी ए बोल रहे हैं। क्या बात है, बहुत सारे बच्चे हैं जो ए ऑप्शन बोल रहे हैं और वो सब सही बोल रहे हैं। ऑप्शन नंबर ए आपका पोड बोरर यहाँ सही जवाब हो गया। अब जल्दी से मुझे पोड बोरर का साइंटिफिक नेम बताइए, पोड बोरर का साइंटिफिक नेम बताओ कि पोड बोरर का साइंटिफिक नेम क्या होता है। क्यों पढ़ रहे हैं सुजीत कुमार जी, आपने तो पढ़ाई छोड़ दी है बेटा, आंसर क्यों कर रहे हो आप? हाँ, A will be a correct. चलिए, क्या बात है, चौका छक्का, बहुत बढ़िया। सुधांशु विश्वकर्मा जी ने आंसर दिया है हेलिको हेलिकोपा आर्मीगेरा। अब थोड़ा सा इन्होंने मिस्टेक लिखा है, हेलिकोवर्पा आर्मीगेरा। बहुत ही अच्छा आंसर दिया बेटा जी, बहुत बहुत बधाई आपको। हेलिकोवर्पा आर्मीगेरा, ठीक, हेलिकोवर्पा आर्मीगेरा आपका किसमें लगता है? पोड बोरर में लगता है, ठीक है। मुझे भी नहीं याद है, नहीं याद है तो बैठे रहिए ऐसे ही। नेक्स्ट आ जाते हैं, चलिए बताइए सुजीत कुमार जी, आपको मार पड़ेगी, सच में आपको बहुत मार पड़ेगी, आप इतना बोल रहे हैं तो मैं जा रहा हूं। अच्छा ठीक है, ओके बेटा बाय। चलिए, pod borer in a legume crop biologically can be controlled by which egg parasitoid? बताइए, फस, फलीदार फसलों में छली छल फली बेधक छली फली छेदक को किस अंडा परिजीवी द्वारा जैविक रूप से नियंत्रित किया जा सकता है? जल्दी से बताइए किसके द्वारा किया जा सकता है बेटा? ट्राइकोडर्मा विरिडी या ट्राइकोडर्मा चिलोनिस या ट्राई पेंटालोनिया स्पीशीज या बर, बगराडा स्पीशीज, किससे किया जाएगा बताइए? ट्राइकोडर्मा, अच्छा नहीं बेटा, यहाँ पे ट्राइकोडर्मा चिलोनिस है, चिलोनिस, ठीक। चलिए, Trichoderma chilonis, Trichoderma viride, Pentalonia species या बगार्डा स्पीशीज।
A option, बहुत बढ़िया। ऑप्शन नंबर ए आपका यहाँ पे क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। पोड बोरर की अगर हम बात करें जो पोड को छेद करता है, हेलिकोवर्पा आर्मीगेरा, उसको किससे कंट्रोल किया जा सकता है? ट्राइकोडर्मा चिलोनिस से कंट्रोल किया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए नहीं है, दो क्वेश्चन हम यहाँ पे पेंडिंग रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आएंगे, बताइए the major insect pest of groundnut crop is, कौन सा इंसेक्ट पेस्ट आपका ग्राउंड नट क्रॉप में लगता है? अच्छा, कुछ गलतियां हुई हैं, एक बार ठीक करते हैं। यहाँ पे आपका आएगा पंपकिन बिटल, ठीक, और यहाँ पे आएगा आपका व्हाइट ग्रब, व्हाइट ग्रब, ठीक। तो अब आपको बताना है कौन सा लगता है, लोकस लगेगा, पंपकिन बिटल लगेगा, व्हाइट ग्रब लगेगा या फिर एफिड लगेगा, जल्दी से बताइए। सी ऑप्शन, अच्छा आप बोल रहे हैं कि व्हाइट ग्रब लगता है। चलिए यहाँ पे आपका जो ऑप्शन सही है बेटा वो पंपकिन बिटल है। ग्राउंड नट में आपकी पंपकिन बिटल लगता है, ग्राउंड नट में आपका पंपकिन बिटल लगता है। नेक्स्ट आते हैं, चलिए मैच करिए इसको अच्छे से कि match list first with list second, कि कौन सा किससे मैच होगा, मतलब कौन सा वायरस कौन से वाले में लगता है, आपको ये बताना है। तो चलिए जल्दी से आंसर कीजिए। अंजलि राज जी, ऑप्शन भी दिख रहा है और क्वेश्चन भी दिख रहा है बेटा, पूरा साफ साफ। Option number B, option number A, A का सेकेंड, बी का फर्स्ट, सी का थर्ड, डी का फोर्थ। बच्चे क्या बोल रहे हैं, ए भी बोल रहे हैं और बी भी बोल रहे हैं। अब पहले आप क्लियर हो जाइए कि ए सही होगा या बी सही होगा, बताइए ए ऑप्शन सही होगा या बी ऑप्शन सही होगा। रोशन यादव जी, क्योंकि आपकी बातें रिप्लाई करने लायक नहीं है इसलिए मैं आपका रिप्लाई नहीं करती हूँ। ए is right. अच्छा, आप अपने अकॉर्डिंग, सब लोग अपने अपने अकॉर्डिंग आंसर्स को राइट बोल रहे हैं। ओके बेटा, चलिए बताइए जल्दी से कि कौन सा ऑप्शन राइट होगा आपका।
ओके, देखते हैं यहाँ पे जो आपका आंसर राइट आ रहा है वो तो है कि ब्राउन प्लांट हॉपर जो होता है वो ग्रासी स्टंट वायरस के कारण होता है, बहुत सही। धान का ग्रासी स्टंट विषाणु, बहुत अच्छा बेटा। फिर कह रहा है ग्रीन लीफ ऑफर की बात करें तो वो टिंगरो वायरस के कारण होता है। माइट्स आपका स्टर्निटी मोज़ेक वायरस के कारण होता है और व्हाइट फ्लाई आपका लीफ कर्ल ऑफ टोमेटो होता है। तो जहां तक मेरे अकॉर्डिंग जो आंसर सही आ रहा है वो आपका आ रहा है ऑप्शन नंबर बी, क्योंकि ए का सेकेंड, बी का फर्स्ट, सी का थर्ड और डी का फोर्थ होगा। मतलब सारे आंसर सामने सामने ही लिखे गए हुए हैं। ओह ओह, आप लोग ओह बहुत जल्दी करते हैं। चलिए नेक्स्ट आते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन में भी आपको मैच करना है। चलिए बताइए जल्दी से कि आपका aphid leaf hopper, white fly, thrips किस टाइप का आपका पेस्ट होता है या इंसेक्ट होता है। बटरफ्लाई मॉथ किस टाइप का पेस्ट या इंसेक्ट है। हनी बी किस टाइप का पेस्ट या इंसेक्ट है, या फिर आपका हाउस फ्लाई किस टाइप का पेस्ट और इंसेक्ट है। ठीक, चलिए जल्दी से बताइए, जल्दी से आंसर करो बेटा, कौन सा ऑप्शन सही होगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। सी हुई, बहुत कंफ्यूजिंग है मैम इसमें।
चलिए बेटा देखते हैं, यहाँ पे कह रहा है एफिड, लीफ हॉपर या व्हाइट फ्लाई या थ्रिप्स की बात करें तो ये किस टाइप के माउथ वाले आपके इंसेक्ट या पेस्ट होते हैं? तो ये सारे बेटा आपके पियर्सिंग एंड सकिंग टाइप होते हैं, मतलब चुभा करके और चूसने वाले, मतलब प्लांट को मैं अपने कहते हैं शक करते हैं, उसके बाद उसके रस को शक शक करते हैं, चूसते हैं, मतलब पहले छेद करेंगे फिर उसको चूसेंगे। तो यहाँ पे आपका जो ऑप्शन होगा वो क्या होगा, ऑप्शन नंबर ए आपका फोर्थ से मैच करेगा। फिर बटरफ्लाई और मॉथ की बात करें तो ये शिफोनिंग टाइप होता है, ये सामने ही इसका सही लिखा गया है। और हनी बी की बात करें तो ये कैसा होता है, चूइंग एंड लैपिंग टाइप होता है, ये भी सी सही है। और हाउस फ्लाई आपका स्पॉन्जिंग टाइप होता है, डी ऑप्शन। तो ऑप्शन नंबर आपका इस प्रकार से आप देख सकते हैं, एफिड का क्या हो गया, piercing type, butterfly moth second, honey bee second. बहुत गंदा हो रहा है, चलिए इसी तरह से हम देखेंगे तो इस प्रकार से आपका ऑप्शन नंबर सेकंड क्या हो जाएगा, सही जवाब हो जाएगा, बी होगा आपका राइट आंसर। ठीक है, बात समझ में आ गई। चलिए वन लास्ट क्वेश्चन हम लोग अटेंड करेंगे, उसके बाद क्लासेस को खत्म करेंगे। चलिए जल्दी से बताइए कौन से ऑर्डर में कौन से इंसेक्ट पेस्ट आपके आते हैं, आपको ये बताना है बेटा, जल्दी से बताइए कौन से ऑर्डर में कौन से इंसेक्ट पेस्ट आपके आते हैं। अरे बेटा पाँच सौ एमसीक्यूज की सीरीज चलेगी आपकी, एक दिन में पाँच सौ एमसीक्यूज नहीं सॉल्व करना है आपको, आपको five top five hundred M C Qs solve कराए जाएंगे, जो कि कई पार्ट्स में आपके साथ हैंड कराए जाएंगे, जिसमें आपको per day twenty twenty five M C Qs कराए जाएंगे, जिसको कंप्लीट तरीके से पढ़ाया जाएगा, जिसमें आपको एक क्वेश्चन से दो चार पांच क्वेश्चन आप कर सकते हैं। ठीक है, बिल्कुल विशाल सिंह जी, मैंने ये नहीं बोला है कि पाँच सौ आज ही कराएंगे बेटा, ठीक है सुजीत कुमार जी, नहीं सॉरी मोहित सैनी जी बोल रहे हैं पाँच सौ आज ही नहीं होगा, पाँच सौ आपके कई पार्ट्स में होंगे, ठीक है, कभी पच्चीस, कभी तीस, कभी पैंतीस, जिस तरह से टाइम मिलेगा उस तरह से क्वेश्चंस को कंप्लीट कराया जाएगा। वन शॉट अब नहीं होंगे मैम। बेटा वन शॉट में आपके रिस्पॉन्स अच्छे नहीं आ रहे थे, आप बच्चे नहीं पढ़ने आते थे, तो मैंने मुझे लगा कि सभी बच्चों को तैयार हो चुका है तो वन शॉट किस लिए कराया जाए। बहुत सारे बच्चों की डिमांड थी कि एमसीक्यूज कराए जाए मैम, जिससे प्रैक्टिस हो जाएंगे, ठीक है, इसलिए हम एमसीक्यूज को स्टार्ट कर दिए हैं। ऋषि चौधरी जी अगली क्लास कब चलेगी बेटा? अगली क्लास आपकी कल चलेगी बेटा। मैम जी कुछ ले लीजिए लेकिन पाँच सौ बेटा। हाँ चलिए नेक्स्ट आते हैं, नेक्स्ट आ चलिए क्वेश्चन का आंसर बताइए, इसमें कौन सा आपका आंसर सही होगा। यहाँ पे बेटा आपके ऑप्शन में कुछ गलत है, यहाँ पे आप कर सकते हैं कि सी का फोर्थ होगा और आपके डी का थर्ड होगा, तो सी का फोर्थ, डी का थर्ड और आपका ई का फिफ्थ। ई मुझे समझ में नहीं आ रहा कहाँ से आ गया है, तो ई का तो आपका कुछ है ही नहीं बेटा। तो आप यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। देखिए ए का सेकंड, कॉलियोप्टेरा में कौन कौन से आते हैं, ग्रास हॉपर, लॉकस्ट और कॉकरोच आते हैं। बी का फर्स्ट आपका लेपिडोफेरा में, लेपिडोप्टेरा में मोथ, बटरफ्लाई और सिल्कवॉर्म आते हैं। सी का फोर्थ आपका होमोप्टेरा में पियर्सिंग और शकिंग टाइम आते हैं, और डी का थर्ड आइसोप्टेरा में आपके टर्माइट्स आते हैं। तो ये आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट क्या हो जाएगा, सही जवाब हो जाएगा, ठीक है, बिल्कुल बेटा, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर आपका फर्स्ट यहाँ पे आप सही कर लीजिएगा, ऑप्शन नंबर फर्स्ट आपका सही होगा। चलिए फिर मिलते हैं आपसे नेक्स्ट सेशन में फिर से एक बहुत सारे अच्छे क्वेश्चंस के साथ जो कि आपके साथ सॉल्व कराए जाएंगे। आपके क्वेश्चंस की सीरीज रेडी हो चुकी है, बस आपको उसे अटेम्प्ट करना है। और मैं आपसे आपसे ये चाहूंगी, फेवर चाहूंगी कि आप पर डे बच्चे अच्छे खासे बच्चे आइए, जिससे आपको complete horticulture sorry complete agriculture का जो आपके टॉप क्वेश्चंस है वो आप अटेम्प्ट कर सके, ठीक है। तो पर डे आइएगा विदाउट गैप किए, अगर आप एक दिन भी छोड़ेंगे तो आपका बहुत कुछ लॉस हो जाएगा। और जो बच्चे अभी लाइव सेशन में नहीं जुड़ सके हैं वो ऑफ, आप, आपकी वीडियो आपके पास पहुंच जाएगी, आप तब देख लीजिएगा। फिर मिलते हैं आपसे नेक्स्ट क्लास में टॉप पाँच सौ के पार्ट टू के साथ। सभी बच्चे जरूर आइएगा। ओके, I hope कि आज का सेशन आप सभी को अच्छा लगा होगा। लेकिन एक क्वेश्चन मेरा छूट जा रहा है, चलिए बताइए कि हम लोगों ने पच्चीस क्वेश्चन सॉल्व किए, कितने क्वेश्चन आप लोग के सही हुए?
जल्दी से बताओ कितने क्वेश्चंस आप सभी के सही हुए हैं? सारे पंद्रह होंगे सही। ओके बेटा पंद्रह ही हुए हैं सही, बहुत कम सही हुए हैं बेटा जी। Aditi twenty eight, seventeen, seventeen ma'am. Okay चलिए अट्ठाईस क्वेश्चन तो मैंने कराया ही नहीं है सुजीत कुमार जी। चलिए पच्चीस, आप अगर आज बीस प्लस क्वेश्चन सही किए हैं तो आप ठीक ठाक आंसर कर रहे हैं। अभी आपको और मेहनत करने की ज़रूरत है, मेहनत करते रहिए, क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करिए, जल्द ही से जल्द आपका क्या होगा, बी एच यू में सिलेक्शन हो जाएगा। चलिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट सेशन में, आज के लिए इतना ही। Thank you, bye bye.